इस साल हमारा लक्ष्य दुनिया भर में ऐसे 10 लाख लोग तैयार करना है जो कम से कम तीन मिनट का योग सिखाएँगे किसी एक और व्यक्ति को, उनके अपने परिवार के लोग, दोस्त या किसी और को। ऐसे 10 लाख लोग जिन्हें हम योग वीर कहेंगे। हम आपको साधन देंगे तीन मिनट का एक सरल सा अभ्यास जो वीडियो में होगा। तो हम ऐसे 10 लाख लोग चाहते हैं जो योग का ये सरल रूप सिखाएँ कम से कम एक और व्यक्ति को। लेकिन एक बार जब वो किसी के जीवन को बदलने की खुशी जान जाएँगे, मुझे पूरा विश्वास है वो एक पर नहीं रुकेंगे। देखिए, हम जो भी काम करते हैं, किताब लिखते हैं या खाना पकाते हैं, इमारत बनाते हैं, जो भी करते हैं, मूल रूप से आप ये सब इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि आप किसी दूसरे जीवन को छूना चाहते हैं, है ना? आपको हमारे शिक्षकों से पूछना चाहिए। वो तीन से पाँच दिनों में इस तरह से लोगों के जीवन को छूते हैं कि जो लोग 25 सालों से उनके साथ रह रहे हैं, उन्होंने भी कभी नहीं छुआ होगा। तो ये एक जबरदस्त वरदान है, क्योंकि जब आप किसी व्यक्ति को एक ऐसा साधन भेंट करते हैं जो उनके जीवन को रूपांतरित कर देगा, तो आप उन्हें कितनी गहराई से छूते हैं, आप इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि लाखों लोग इस खुशी को जानें। खुशहाली के लिए योग, योग नमस्कार। योग नमस्कार अपने आप में एक शक्तिशाली प्रणाली है। यह रीढ़ की कमर वाले हिस्से को जबरदस्त तरीके से सक्रिय करता है। रीढ़ के साथ की मांसपेशियों को मजबूत बनाते हुए उसे इस तरह सुदृढ़ करता है कि उम्र बढ़ने के साथ रीढ़ कमजोर ना हो। रीढ़ में कमजोरी आने से तांत्रिकाओं में चुभन होती है। अगर पहले से नुकसान शुरू हो चुका है तो योग नमस्कार से आप अपनी रीढ़ को फिर से दुरुस्त कर सकते हैं। इसका पूरे शरीर पर चहुमुखी असर होता है। योग नमस्कार अपने आप में एक बहुत सरल और संपूर्ण प्रक्रिया है।
योग नमस्कार का अभ्यास सात वर्ष या उससे ज्यादा उम्र वाला कोई भी व्यक्ति कर सकता है। योग नमस्कार का अभ्यास करने के लिए आपको हल्के पेट होना चाहिए। इसका मतलब है कि खाना खाने के बाद आप करीब डेढ़ घंटा रुकें। वे महिलाएँ जो गर्भावस्था के तीसरे या चौथे महीने में हैं, वे योग नमस्कार का अभ्यास न करें। पाँचवें महीने में और उसके बाद गर्भवती महिलाएँ ये अभ्यास तब तक जारी रख सकती हैं जब तक यह आरामदायक हो। अपने पैरों के पंजों को आरामदायक दूरी पर और एक दूसरे से समानांतर यानी पैरेलल रखकर खड़े हो जाएँ। अपनी बाहों और कंधों को ढीला और रिलैक्स रखें। आँखें खुली, अपने सामने एक बिंदु पर ध्यान केंद्रित करें। जब आपका ध्यान स्थिर हो जाए तब अपने हाथों को अपनी छाती के सामने नमस्कार की स्थिति में ले आएँ। ये शुरुआती स्थिति है। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को अपने सिर के ऊपर ले जाएँ। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को नीचे की ओर लाएँ, जिससे कि आपकी हथेलियों का निचला हिस्सा आपकी गर्दन के पीछे आ जाए। सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे ऊपर ले जाएँ।
सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती के आगे नीचे की ओर ले आएं। ये पहला चरण है, इसे तीन बार करें। दूसरा चरण, सांस बाहर छोड़ते हुए अपने गले के गड्ढे से आवाज निकालें। तीसरा चरण, हर समय आपकी उंगलियां साथ में और सीधे ऊपर की दिशा में होनी चाहिए, तब भी जब आप अपने हाथों को अपनी गर्दन के पीछे ले जाएं। अपने हाथों को ऊपर ले जाते समय सांस पूरी तरह से अंदर लें। जब आप हाथों को नीचे लाएं, सांस को आवाज के साथ पूरी तरह से बाहर छोड़ना है। ऐसा तीन बार करने के बाद आप उकड़ू होकर नीचे बैठ जाएं। चौथा चरण, सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को ऊपर ले जाएं। सांस बाहर छोड़ते हुए आवाज के साथ हाथों को नीचे गर्दन के पीछे ले जाएं। सांस अंदर लेते हुए ऊपर ले जाएं। सांस बाहर छोड़ते हुए अपनी छाती के सामने नीचे ले आएं। इसके बाद सांस अंदर लेते हुए अपने हाथों को सीधे बाहर की ओर धकेलें। सांस बाहर छोड़ते हुए अपने हाथों को अपनी छाती की ओर ले आएं। ऐसा तीन बार करें। पांचवा चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर। सांस बाहर, हाथ नीचे। सांस अंदर, हाथ ऊपर। सांस बाहर, हाथ नीचे। सांस अंदर, हाथ सीधे बाहर, उंगलियां सामने की ओर हों। सांस बाहर, हाथ छाती पर। एक बार फिर छठवां चरण, सांस अंदर, हाथ ऊपर। सांस बाहर, हाथ नीचे। सांस अंदर, ऊपर। पूरे समय आंखें खुली हुई हैं और आपके सामने एक बिंदु पर केंद्रित हैं। सांस बाहर, नीचे। सांस अंदर, हाथ सीधे बाहर। सांस बाहर, हाथ छाती पर। अब सातवां चरण, सांस अंदर लेते हुए हाथों को नमस्कार की मुद्रा में सीधे बाहर की ओर धकेलें। अपने घुटनों को जमीन से लगा दें। पैर की उंगलियों को पीछे की ओर स्ट्रेच करें। शरीर एड़ियों पर बैठा हुआ हो। अपने हाथों को जमीन पर इस तरह रखें कि आपके अंगूठे और पहली उंगलियां एक त्रिकोण बनाते हुए एक दूसरे को छू रहे हों। आपकी कोहनियां थोड़ी सी मुड़ी हुई होनी चाहिए। ये बालासन है। यहाँ पर तब तक रुकें जब तक आपकी सांसें स्थिर न हो जाएं या कम से कम दो मिनट तक रुकें। ये योग नमस्कार का एक चक्र है। इस अभ्यास को करने का दूसरा तरीका, जिन लोगों को हर्निया है या जिन्हें उकड़ू बैठने में परेशानी हो रही है, आप अपनी एड़ियों के नीचे आधा या एक इंच मोटा सहारा रख सकते हैं और फिर बैठ सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि पैरों के पंजे अब भी एक दूसरे से समानांतर हैं।